नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Amit Anku पर। तो दोस्तों, आज आपके लिए मैं एक वीडियो लेके आया हूँ जिसमें हम डिस्कस करेंगे टीजीटी मेडिकल। तो हम डिस्कस करेंगे post code seven ninety seven ninety three जो था टीजीटी टीजीटी मेडिकल का, seven ninety four TGT non medical, seven seventy five medical laboratory और post code seven seventy six sub inspector of fisheries and seven eighty two. ये था कुछ सीनियर अकाउंटेंट का, सीनियर असिस्टेंट का। तो इसका क्या करेंगे, इसका एक साथ हम जीके डिस्कस करेंगे। इन जो पांच पेपर हैं इनका एक, एक साथ क्या करेंगे, जीके डिस्कस करेंगे। तो शायद दो वीडियोस में ये कवर हो जाएगा। तो जिससे आपको क्या रहेगी कि आसानी रहेगी कि जो लेटेस्ट जो अभी एग्ज़ाम आ रहे हैं, तो दिसंबर में जो एक तो हुआ था ये नवंबर के एंड में, नवंबर को तीस, उनतीस और तीस को, और जो बाकी दिसंबर में हो रहे हैं, तो आपको आसानी रहेगी कि एक साथ जीके मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो पहला क्वेश्चन है, और ये कौन सा पेपर है, टीजीटी मेडिकल का। तो पहला क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में लघु उद्योगों की सबसे कम संख्या वाला जिला कौन सा है? तो करेक्ट आंसर आएगा ऑप्शन ए किन्नौर। और अगर बात आए कि सबसे अधिक लघु उद्योगों की संख्या कहाँ पे है, तो कांगड़ा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में कौन सी हिमाचल प्रदेश में सबसे ऊंची जल विद्युत परियोजना है? तो सबसे ऊंची जल विद्युत परियोजना कौन सी है? Rongtong. Option D is correct. और आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि ये रोंगटोंग, जो रोंगटोंग जल विद्युत परियोजना है ये कहाँ पे है, कौन से जिले में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुगती दर्रा भरमौर को किससे जोड़ता है? तो कुगती दर्रा किससे जोड़ता है भरमौर को? लाहौल से। और जितने भी मैं आपको आंसर बता रहा हूँ ये प्रोविजनल आंसर की के अकॉर्डिंग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शीतीधार हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो शीतीधार कहाँ पे है? शीतीधार कुल्लू में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोपरा झरना हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो इसका जो करेक्ट आंसर आएगा ऑप्शन ए कांगड़ा में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, भाई दो ना पाई हिमाचल प्रदेश के किस आंदोलन का नारा था? तो करेक्ट आंसर जो दिया गया है इसमें वो दिया गया है पझौता आंदोलन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Himalayan hill state regional council की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो इसका जो करेक्ट आंसर दिया गया है ऑप्शन डी 1946 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा हिमाचल प्रदेश का पांचवा जिला बना? तो पांचवा जिला कौन सा था? किन्नौर, और ये बना था 1960 में। और आप मुझे कमेंट बॉक्स कर, कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि जो हिमाचल प्रदेश का चौथा जिला था वो कौन था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के प्रथम मुख्य सचिव कौन थे? तो इसका जो करेक्ट आंसर दिया गया है option D none of these. तो इसका जो करेक्ट आंसर आएगा वो आएगा ऑप्शन मतलब डी नन ऑफ these. तो क्या आएगा इसका आंसर? के एल मेहता। तो हिमाचल प्रदेश के प्रथम मुख्य सचिव कौन थे? के एल मेहता।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश निजी शैक्षणिक संस्थान अधिनियम किस वर्ष में अधिनियमित हुआ था? तो इसका जो करेक्ट आंसर आएगा ऑप्शन बी 2012 में। तो हिमाचल प्रदेश निजी शैक्षणिक संस्थान अधिनियम किस वर्ष अधिनियमित हुआ था? 2012 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दून घाटी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और कई लोगों को इसमें कन्फ्यूजन है। तो जब भी मैं वीडियो बनाता हूँ तो हमेशा बोलता हूँ कि दून और स्प्रून कहाँ पे है? सोलन में। कौन कौन सी? दून और स्प्रून। लेकिन कईयों के दिमाग में क्या है कि दून कहाँ पे है? सिरमौर में। तो आपने आ रहा है कि दून और दून और स्प्रून कहाँ पे है? सोलन में। और एक आती है शायद क्याद्रा दून कुछ नाम है उसका, वो आती है सिरमौर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुंत भ्योग झील हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो कुंत भ्योग झील कहाँ पे है? मंडी में। Option A is correct. Next question है, कृषि सहकारी स्टाफ कृषि सहकारी स्टाफ प्रशिक्षण संस्थान हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर स्थित है? Agriculture cooperative staff training institute कहाँ पे है? तो कहाँ पे है agriculture cooperative staff training institute? ये है सांगती में। तो आप मुझे कमेंट कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि ये सांगती कहाँ पे है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Bilaspur past present and future पुस्तक किसने लिखी? तो किसने लिखी है Bilaspur past present and future? Akshay Singh ने। तो Bilaspur past and past present and future पुस्तक लिखी है, सॉरी अक्षय सिंह नहीं आएगा, आनंद चंद आएगा, आनंद चंद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डांगी लोक नृत्य किस जिले का है? तो किस जिले का है डांगी लोक नृत्य? तो ये है चंबा का। तो डांगी लोक नृत्य कहाँ पे, कहाँ का है? चंबा का है। तो ये कुछ क्वेश्चन जो पूछे गए थे Hp gk के टीजीटी मेडिकल में। और अब हम देखेंगे टीजीटी नॉन मेडिकल में जो एचपी के जीके पूछे, एचपी का जीके जो पूछा गया था। तो टीजीटी नॉन मेडिकल में पूछा गया था कि 2011 की जनगणना के अनुसार हिमाचल प्रदेश के किस जिले में सर्वाधिक दशकीय वृद्धि दर है? तो करेक्ट आंसर आएगा इसका ऊना। तो सबसे ज़्यादा कहाँ पे है? ऊना की दशकीय वृद्धि दर सबसे ज़्यादा है ऊना की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा जिला मुख्यालय हिमाचल प्रदेश में सबसे निम्न तुंगता पर स्थित है? तो लोवेस्ट एल्टीट्यूड पे कौन सा है? तो बिलासपुर है। तो ऑप्शन ए is correct. लेकिन कई लोगों को इसमें क्या है, कई कैंडिडेट्स को इसमें कन्फ्यूजन है, कई बोलते हैं ऊना आएगा, कई बोलते हैं हमीरपुर आएगा। तो उन सभी को मैं बता देना चाहता हूँ कि इसका जो करेक्ट आंसर है वो है बिलासपुर। और सबसे ऊंचा मुख्यालय किसका है? लाहौल स्पीति का केलोंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंद्रासन पर्वत शिखर हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो इंद्रासन पर्वत शिखर कहाँ पे है? कुल्लू में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लालूनी जोत हिमाचल प्रदेश के किस जिले में है? तो लाहौल स्पीति में। नेक्स्ट क्वेश्चन, कालिका कुंड पानी का स्रोत जो है झरना कहाँ पे है? चंबा में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस वर्ष गुरु गोविंद सिंह ने मंडी की यात्रा की थी? तो इसका जो प्रोविजनल की के अकॉर्डिंग आंसर दिया गया है सिक्सटीन एट, सिक्सटीन एट्टी फाइव में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिलासपुर में कौन सा आंदोलन हुआ था? तो कौन सा आंदोलन हुआ था बिलासपुर में? झुग्गा आंदोलन। और धामी कब हुआ था? धामी गोलीकांड कब हुआ था? तो कमेंट बॉक्स में बताएं कि धामी गोलीकांड कब हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नालागढ़ का पुराना नाम क्या था? तो क्या था नालागढ़ का पुराना नाम? हंडूर। तो option D none of these. Next question है, निम्नलिखित में से किसने 1965 में मास्टर क्राफ्टमैन राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्त किया था? तो करेक्ट आंसर है option C Maheshi Devi. Next question है, डिक्की डोलमा हिमाचल प्रदेश के किस जिले से संबंधित है? करेक्ट आंसर आएगा इसमें option C Kullu. Next question है, कौन हिमाचल प्रदेश का प्रथम न्यायिक आयुक्त था? तो याद रखना कि प्रथम न्यायिक आयुक्त कौन था? H M Beg. तो क्या पूछा है? फर्स्ट जुडिशियल कमिश्नर। तो क्या है इसका answer? H M Beg. Next question है, total number of assembly constituencies in Mandi district. तो मंडी जिले में विधानसभा निर्वाचित निर्वाचन क्षेत्रों की कुल संख्या कितनी है? तो option D none of these. क्या आएगा इसका answer? Option, option D none of these. तो कितनी सीटें हैं? 10 सीटें हैं। और सबसे ज़्यादा सीटें कहाँ हैं? कांगड़ा में 15। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य कृषि प्रबंधन विस्तार प्रशिक्षण संस्थान हिमाचल प्रदेश में कहाँ पर है? तो ये कहाँ पे है? मशोबरा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोल बांध जल विद्युत परियोजना किस नदी पर निर्मित है? तो कोल बांध कहाँ पे है? कोल डैम ये है सतलुज नदी पे। और कितनी है इसकी क्षमता? आठ सौ मेगा, आठ सौ मेगावाट। और ये किसके अंतर्गत आता है? एनटीपीसी के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बूढ़ा नृत्य हिमाचल प्रदेश के किस जिले में किया जाता है? तो ये कहाँ पे किया जाता है? सिरमौर में। Option A is correct. तो फ्रेंड्स ये थे कुछ हिमाचल जी के क्वेश्चन जो TGT medical and TGT non medical में आए थे। तो इसके बाद हम डिस्कस करेंगे हिमाचल जी के पोस्ट कोड 775 का। तो चलिए देखते हैं दोस्तों पोस्ट कोड 775 का हिमाचल जी के। तो वैसे इसकी मैंने ऑलरेडी जो वीडियो बनाई थी, तो चलिए शुरू करते हैं। Doctor Yashwant Singh Parmar government government college कहाँ पे है? तो doctor Yashwant Singh Parmar government medical college कहाँ पे है? नाहन में। Option D is correct. Next question है, हिमाचल प्रदेश में तकनीकी शिक्षा विभाग की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो कब हुई थी? 1968 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिमला जिले का चांशल किसके लिए प्रसिद्ध है? तो करेक्ट ऑप्शन आएगा ऑप्शन बी स्की स्थल, स्की डेस्टिनेशन। तो पिछली वीडियो जो मैंने बनाई थी पोस्ट कोड 775 की, तो उसमें मैंने आंसर बताया था आपको नन ऑफ these, लेकिन इसका जो करेक्ट आंसर आएगा ऑप्शन बी स्की स्थल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस योजना के किस योजना के तहत भारत सरकार ने हिमाचल प्रदेश के शिमला नगर को विद्युत बसें अनुमोदित की हैं? तो करेक्ट आंसर क्या है? Option D, FAME India scheme. Next question है, निम्न में से कौन सी एजेंसी हिमाचल प्रदेश सरकार को लघु जल विद्युत के दोहन की, दोहन के लिए सहायता कर रही है? तो निम्न में कौन सी एजेंसी हिमाचल प्रदेश सरकार को लघु जल विद्युत के दोहन के लिए सहायता कर रही है? तो ऑप्शन डी, हिम ऊर्जा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में बाला सुंदरी मंदिर कहाँ पे है? तो बाला सुंदरी मंदिर कहाँ पे है? त्रिलोकपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सैरी मेला हिमाचल प्रदेश के किस जिले में मनाया जाता है? तो अर्की का सैर मेला। तो अर्की कहाँ पे? सोलन में। तो अर्की का सैर मेला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाथीधार हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो हाथीधार कहाँ पे है? चंबा में। Option A is correct. Next question है, कांगड़ा से गोरखाओं को निकालने के लिए राजा संसार चंद ने किसकी सहायता ली थी? तो ये ली थी महाराजा रणजीत सिंह की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खनेटी और देलथ किस राशि राज्य की ठकुराइयाँ थी? तो खनेटी और देलथ किसकी थी? रामपुर बुशहर की। तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन थे ये दोनों कि कांगड़ा से गोरखाओं को निकालने के लिए राजा संस, राजा संसार चंद ने किसकी सहायता ली थी? महाराजा रणजीत सिंह की। और खनेटी और देलथ किसकी ठकुराइयाँ थी? रामपुर बुशहर की। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। नेक्स्ट है पोस्ट कोड 776 का हिमाचल जी के। तो इसमें क्या था क्वेश्चन पहला कि कृषि विश्वविद्यालय पालमपुर के प्रथम उपकुल उपकुलपति कौन थे? तो पालमपुर यानी एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के प्रथम उपकुलपति कौन थे? तो doctor H R Kalia. Next question है, हिमाचल प्रदेश का सबसे कम शहरी जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? तो करेक्ट आंसर जो आएगा option B Lahaul Spiti. Next question है, बारू दर्रा कांगड़ा को किससे जोड़ता है? तो बारू दर्रा किसको जोड़ता है? कांगड़ा से चंबा को। Option B is correct. Next question है, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में पीन पार्वती पर्वत शिखर स्थित है? तो पीन पार्वती पर्वत शिखर कहाँ पे है? तो कहाँ पे है? कुल्लू में। पीन पार्वती पर्वत शिखर कहाँ पे है? कुल्लू में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश की कौन सी घाटी प्रसिद्ध तौर पर जसवा दून घाटी से जानी जाती है? तो जसवा दून घाटी कौन सी? स्वान घाटी। कहाँ पे? ऊना में। और बात करें दून और स्प्रून घाटी, तो दून और स्प्रून वैली कहाँ पे है? सोलन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाकाली झील हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो महाकाली झील कहाँ पे है? चंबा में। ऑप्शन ए is correct है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्योंथल राशि राज्य के संस्थापक कौन थे? तो क्योंथल राशि राज्य के संस्थापक कौन थे? गिरिसेन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंबा में भूरी सिंह संग्रहालय की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो कहाँ पे, कब हुई थी? 1908 में। तो दोस्तों हम किसको कर रहे हैं? पोस्ट कोड 776 का जो लैब टेक्नीशियन का पेपर है तो उसको सॉल्व कर रहे हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश पावर कॉरपोरेशन की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो ये हुई थी 2006 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में कुल कितने प्रशासनिक मंडल हैं? तो एडमिनिस्ट्रेटिव डिवीजन कितने हैं? तीन। और सबसे बड़ा कौन सा है? मंडी। कितने कितने जिले आते हैं उसके अंतर्गत? पाँच जिले। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो कौन थे? M H Beg. Next question है, चमेरा तृतीय जल विद्युत परियोजना की कार्यकारी एजेंसी कौन सी है? तो कौन सी है? Chamera, the executing agency of Chamera three hydro electric project is NHPC. Next question है, हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर केंद्रीय अनुसंधान संस्थान यानी सीआरआई कहाँ पे है? सेंट्रल रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पे है? तो करेक्ट आंसर आएगा ऑप्शन बी कसौली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिस्ट्री ऑफ मंडी स्टेट पुस्तक किसने लिखी है? तो किसने लिखी है? मनमोहन सिंह ने। Option A is correct. Next question है, क्यांग हिमाचल प्रदेश के किस जिले का लोक नृत्य है? तो क्यांग, बाक्यांग और छम कहाँ पे है? ये किन्नौर के। ऑप्शन ए करेक्ट है। तो चलिए दोस्तों, अब हम डिस्कस करते हैं पोस्ट कोड 783 का हिमाचल जी के सेक्शन। तो पहला क्वेश्चन था यहाँ पे, अब तक एचपी में कितने कॉलेजों में वाईफाई सुविधा प्रदान की गई है? तो इसका जो करेक्ट करेक्ट आंसर था ऑप्शन डी 114। नेक्स्ट क्वेश्चन था, किस राष्ट्रीयकृत बैंक द्वारा हिमाचल प्रदेश ग्रामीण बैंक प्रायोजित की गई है? तो करेक्ट आंसर था पीएनबी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में कब प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना शुरू की गई? तो करेक्ट आंसर आएगा इसका ऑप्शन सी 2016 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में किस स्थल पर अंगोरा खरगोश फार्म कार्यरत है? तो करेक्ट आंसर आएगा option C A and B दोनों, कंदवाड़ी कहाँ पे कांगड़ा में और नगवाई कहाँ पे मंडी में। तो दो जगह पे क्या है, अंगोरा खरगोश फार्म स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऊहल थ्री स्टेज हाइड्रोइलेक्ट्रिक परियोजना की स्थापित क्षमता कितनी है? 100 मेगावाट। नेक्स्ट क्वेश्चन, हिमाचल प्रदेश में कितनी रेलवे लाइन है? तीन। नेक्स्ट क्वेश्चन था, किस भारतीय राज्य ने हाल ही में नई राहें नई मंजिलें योजना का शुभारंभ किया? तो किसने किया था? हिमाचल प्रदेश ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हिमाचल प्रदेश के किस जिले में इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट स्थित है? तो कहाँ पे थी ये? सिरमौर में।
नेक्स्ट क्वेश्चन था, हिमाचल प्रदेश सरकार द्वारा शुरू की गई मुख्यमंत्री राज्य स्वास्थ्य देखभाल योजना में निम्नलिखित में से कौन सा शामिल है? तो करेक्ट आंसर था इसका ऑप्शन डी, ये सभी। क्या क्या? Daily wages works, mid day meal और सत्तर प्रतिशत से अधिक विशेष क्षमता वाले व्यक्ति को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस साल में हिमाचल प्रदेश मुख्य आयुक्त का प्रांत बना था? तो मुख्य प्रांत कब बना था? 1948 में। और पहले चीफ कमिश्नर कौन थे? एन सी मेहता। तो 1948 से लेके 1951 तक क्या रहा? Chief commissioner province. 1951 से लेके 1956 तक क्या रहा? ग श्रेणी का राज्य। और नवंबर 1956 से लेके 1971 तक क्या रहा? केंद्र शासित प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन था, हिमाचल प्रदेश के पहले गवर्नर कौन थे? तो कौन थे पहले governor? S Chakravarti. Next question था, हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी नदी विस्तार दृष्टि से। तो एरिया वाइज पूछा है तो कई लोगों को कन्फ्यूजन होती है, तो कई बोलते हैं चिनाब आएगा, लेकिन एरिया वाइज पूछा है तो एरिया वाइज किसका एरिया ज़्यादा है? सतलुज का। और वॉल्यूम वाइज पूछा जाए तो यानी जल जल राशि की दृष्टि से तब आता है, तब आता है आंसर चिनाब। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में लोकप्रिय नलवाड़ी मेला मनाया जाता है? तो नलवाड़ी मेला मनाया जाता है बिलासपुर में, और इसे क्या बोलते हैं? पशु मेला भी। नेक्स्ट क्वेश्चन, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में मशहूर रॉकट मंदिर स्थित है? तो ये कहाँ पे है? कांगड़ा में, और ये बनाया गया था आठवीं सदी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा भारत का मशरूम शहर के रूप में जाना जाता है? तो mushroom city of India is Solan. तो फ्रेंड्स ये थे कुछ क्वेश्चंस। तो दोस्तों ये थे कुछ क्वेश्चन जो पूछे गए थे पोस्ट कोड सेवन, जो पूछे गए थे post code 775 में, 776 और 783, T G T medical 793 and T G T non medical 794 में। तो ये थे हिमाचल जी के क्वेश्चंस। तो अब हम डिस्कस करेंगे, तो अब हम डिस्कस करते हैं हिस्ट्री एंड जियोग्राफी का। इन सभी के जो मेरे पास पेपर हैं ये, तो इनका क्या करेंगे हम डिस्कस अभी, हिस्ट्री एंड जियोग्राफी। तो दोस्तों इस वीडियो में आपके लिए इतना ही है क्या, क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी, उसके बाद फिर अपलोड होने में काफ़ी टाइम लगता है। तो हिमाचल जी के इसका मैंने कवर कर दिया है, तो अगली वीडियो में हिस्ट्री, जियोग्राफी एंड पॉलिटी तीनों मैं कवर कर दूंगा। तो इसके जो नेक्स्ट पार्ट आएगा तो वो उसमें हिस्ट्री, जियोग्राफी एंड पॉलिटी आएगा।